हेलो माय डियर वंस, आज इस वीडियो में बात करने वाली हूँ माइंड चैटरिंग के बारे में, कैसे आप इजीली चैटर्ड माइंड को क्वाइट कर सकते हैं, है ना। बड़ा बकबक करता है ना ये माइंड, लेकिन इस बकबक करते हुए माइंड के मुंह पे टेप लगाई जा सकती है बहुत ही आसानी से। अगर आप इन टिप्स को फॉलो करते हैं तो आपका दिमाग एकदम शांत हो जाएगा। तो ये बहुत ही यूज़फुल वीडियो है, लास्ट तक देखेंगे, शेयर ज़रूर करेंगे, कमेंट कर कर तो मुझे ज़रूर ही बताएंगे कि कौन सी टिप आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्प कर रही है, क्योंकि सारी जो टिप्स हैं वो बहुत ही अच्छी हैं, बहुत ही इफेक्टिव हैं, लेकिन किसी किसी के लिए कुछ खास टिप्स हैं जो ज़्यादा काम करेंगी। तो आपके लिए कौन सी टिप्स ज़्यादा काम करेंगी वो आप ज़रूर कमेंट कर कर मुझे बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखा आपने याद नहीं दिलाया, ऐप को डाउनलोड कर लो भाई, क्योंकि अगर माइंड को शांत करना है तो सबसे पहले क्या इंपॉर्टेंट है? मेडिटेशन करना, ब्रीदिंग एक्सरसाइज करना। मतलब माइंड चैटरिंग के वीडियो में ही ऐप को डाउनलोड नहीं करोगे और मेडिटेशन नहीं करोगे, ब्रीदिंग एक्सरसाइज नहीं करोगे। चलो जल्दी से ऐप को डाउनलोड करो और डेली करना ये सब। अब सिखाना शुरू करती हूँ। हाँ जी, तो ये हैं तरीके माइंड चैटरिंग को रोकने के। माइंडफुलनेस मेडिटेशन, इसीलिए मैंने पहले ही ऐप डाउनलोड करा दिया है क्योंकि उसमें ऑलरेडी माइंडफुलनेस मेडिटेशन है। माइंडफुलनेस मेडिटेशन जब आप करते हैं तो आप एक ऑब्जर्वर बन जाते हैं, और मेडिटेशन करते हैं तो आपके अंदर anti anxiety molecule GABA release होता है, सेरोटोनिन रिलीज होता है, और आप जब एक ऑब्जर्वर के रोल में आ जाते हैं, आप माइंडफुल रहते हैं, आप अवेयर रहते हैं कि आपकी बॉडी में क्या सेंसेशंस हैं, आपके माइंड में क्या थॉट्स चल रहे हैं, आप किन इमोशंस को फील कर रहे हैं इस वक्त। बस इस माइंडफुलनेस से ही सारा गेम चेंज हो जाता है, क्योंकि जैसे ही आप अपने थॉट्स को ऑब्जर्व करना स्टार्ट कर देते हैं तो उस ऑब्जर्वर इफेक्ट से वो चैटरिंग स्टॉप हो जाती है। बिल्कुल ऐसे जैसे हम जब स्कूल में पढ़ते थे ना, क्लास में हम चिट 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 बातें करते रहते थे, जैसे टीचर देखती थी कुछ बोलती नहीं थी, दे, देखती थी, हम चुप हो जाते थे। बिल्कुल ऐसे ही माइंड जब अपनी थॉट्स को देखना शुरू कर देते हैं तो वो चुप हो जाता है। तो यहाँ पर जो माइंडफुलनेस मेडिटेशन से क्या आता है आपके अंदर ऑब्जर्वर इफेक्ट, ये बहुत ही कमाल का है भाई। आगे है डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज। सांस और सोच का बहुत ही गहरा कनेक्शन है। जब आप डीप ब्रीदिंग लेते हैं, लंबा गहरा सांस अंदर भरते हैं, उसे कुछ सेकंड के लिए होल्ड रखते हैं और फिर उसे रिलीज़ करते हैं। सो इससे आपकी बॉडी एंड माइंड का बहुत ही अच्छा कनेक्शन डेवलप होता है, क्योंकि हम जो सोचते हैं उसका इफ़ेक्ट हम शरीर में महसूस करते हैं। अगर आपके दिमाग में लगातार कुछ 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 चल रहा है, थॉट की ट्रेन चल रही है, हर समय बज़ कर रहा है आपका दिमाग, तो क्या होगा? बॉडी में भी तो डिस्कम्फर्ट आएगा ना। तो बॉडी एंड माइंड दोनों के हार्मनी को बहुत अच्छा करने के लिए उस डिस्कम्फर्ट को आप फिजिकली और इमोशनली आपके थॉट लेवल से, सब लेवल से गायब करने के लिए डीप ब्रीदिंग सबसे सिंपलेस्ट और सबसे अच्छा तरीका है। बहुत ही सिंपल पर बहुत ही इफेक्टिव तरीका है। सो दिन में आपको पाँच पाँच मिनट पाँच बार डीप ब्रीदिंग ज़रूर करनी चाहिए। आप कर कर तो देखिए, आपका दिमाग बिल्कुल शांत हो जाएगा। और है प्रोग्रेसिव मसल्स रिलैक्सेशन, ये बहुत ही पावरफुल तरीका है आपको एक सेल्फ हिप्नोसिस में डालने का। प्रोग्रेसिव मसल्स रिलैक्सेशन बहुत ही सिंपल होती है। इसमें आप बॉडी के एक एक पार्ट पर फोकस करते हैं और इनहेल करते हैं, अपनी मसल्स को स्क्वीज़ भी कर सकते हैं एंड then exhale करते वक्त रिलीज़ करते हैं। इस तरीके से भी आप कर सकते हैं, बिना स्क्वीज़ के भी आप सिंपली इनहेल एक्सहेल एक एक पार्ट पर फोकस करें और ये इंप्रेशन लें कि आपके अंदर का सारा स्ट्रेस, सारी नेगेटिविटी सब कुछ रिलीज़ हो रहा है और आप रिलैक्स होते जा रहे हैं। और जब एक एक बॉडी पार्ट पर इस तरीके से आप ध्यान लगाते हुए सर से लेकर पाँव तक अपने आप को पूरा रिलैक्स करते हैं तो आपकी बॉडी से जो सिग्नल आपके माइंड की तरफ जाता है वो कहता है शांत, ऑल इज़ वेल, शांत हो जाओ, शांत। सो बॉडी को रिलैक्स कर कर भी माइंड को रिलैक्स किया जा सकता है। तो प्रोग्रेसिव मसल्स रिलैक्सेशन, क्योंकि आप बार बार रिलैक्स जो है ना वो एक हिप्नोटिक वर्ड है, वो एक ऐसा सूदिंग है जो सीधा इमोशंस को ट्रिगर करता है, फीलिंग को ट्रिगर करता है। तो प्रोग्रेसिव मसल्स रिलैक्सेशन के बाद आप एक ऐसे अल्फा स्टेट में एंटर कर जाते हैं जहां पर आप अपने ब्रेन को सजेशन देंगे कि आपका दिमाग बिल्कुल शांत रहता है, जो भी सिचुएशन चल रही है उससे रेलिवेंट थॉट्स ही जितने ज़रूरी होते हैं उतने ही आपके माइंड में चल रहे होते हैं। आपके थॉट्स आपके कंट्रोल में हैं, आप उन्हें आसानी से विटनेस करते हैं, आप जब चाहें अपने दिमाग को शांत कर सकते हैं। कुछ भी इस तरीके के सेल्फ सजेशंस जब आप देंगे तो तुरंत उस स्टेट में, क्योंकि आप ऑलरेडी अल्फा स्टेट में पहुंच गए हैं, सो ये एकदम इफेक्टिवली काम करेंगे। क्योंकि सबकॉन्शियस माइंड में अगर कोई बार कोई बात एक बार चली जाएगी तो उसका इफेक्ट आएगा ही आएगा। अब आपने रिलैक्सेशन वाले सजेशन डाले हैं तो रिलैक्सेशन की फीलिंग आएगी, तो ये भी बहुत हेल्पफुल है। और है cognitive behaviour therapy. Of course cognitive behaviour therapy तो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है ना। आप अच्छे तरीके से जानते हैं कितना ब्यूटीफुल कनेक्शन आपके थॉट्स, इमोशंस और आपके एक्शंस में होता है। तो आपके अंदर इमोशंस कैसे फील होते हैं? आपके थॉट्स से या फिर आपकी एक्टिविटीज़ से। आप इनमें बहुत ही ज़्यादा डीप कनेक्शन है, जैसा हम सोचते हैं वैसा ही महसूस करते हैं और वैसा ही हमारा बिहेवियर होता है। ऐसे ही जैसा हम महसूस कर रहे होते हैं वैसा ही हमारे थॉट्स होने लग जाते हैं और वैसा ही हमारे एक्शंस। सेम जैसे ही हमारी एक्टिविटीज़ होती हैं वैसे ही इमोशंस में हम रहते हैं, वैसा ही हमारा थॉट प्रोसेस। तो इनका एक काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन है। तो अगर आपको माइंड चैटरिंग को स्टॉप करना है तो आपको सबसे पहले अंडरस्टैंड करना होगा कि आपके अंदर जो माइंड चैटर कर रहा है, लगातार कुछ लूप चल रहा है, वो उसका ओरिजिन कहाँ से है, क्यों वो आपके अंदर लूप स्टार्ट हुआ। तो वो सब जब आप अपने थॉट्स को लिखते हैं तो उसमें से डिस्टॉर्शंस पकड़ते हैं कि किस किस इन्फॉर्मेशन को आपने डिलीट किया। क्योंकि कई बार क्या करते हैं हम इन्फॉर्मेशन के बहुत सारे पार्ट पर ध्यान ही नहीं देते, सेलेक्टिव ही हमारी ध्यान रहता है, अटेंशन रहती है बिल्कुल। कई बार हम डिस्टॉर्ट यानी कि कुछ घुमा कर ऐसे गलत मीनिंग निकाल लेते हैं और कई बार हम बहुत सारी चीज़ों को जनरलाइज कर लेते हैं। तो हमें जो सीबीटी है यहाँ पर हमारे जो फिल्टर हैं डिलीट, डिस्टॉर्ट और जनरलाइजेशन, ये पकड़ने में बहुत ज़्यादा मदद करती है और इसको हम साइकोलॉजी में ऐसे कलेक्टिवली ऐसे कॉग्निटिव डिस्टॉर्शंस के नाम से या थिंकिंग ट्रैप्स के नाम से हम आ, समझ सकते हैं। उनको पकड़कर फिर उन सारे के सारे डिस्टॉर्शंस को ठीक कर कर आप जब आप रियल मीनिंग देना शुरू करते हैं और आप उसका बेस ठीक कर देते हैं तो धीरे धीरे मतलब इंजन ही अगर आपने बदल दिया तो ना फिर पूरे ट्रेन की जो स्पीड है ना वो भी चेंज हो जाएगी। तो अभी आपने क्या करा कि पूरा जो मेन है, जो मेन कोड ओरिजिन वाला थॉट है उसको ही पकड़ लिया, उसके बाद जो थी कनेक्टिंग थॉट्स वो अपने आप ही गायब होनी शुरू हो जाएंगी। तो cognitive behaviour therapy multiple ways में आपको हेल्प करती है। उसमें आपको कॉग्निटिव रीस्ट्रक्चरिंग करनी सिखाई जाती है, उसमें बहुत सारी माइंडफुलनेस टेक्निक्स, बहुत वाइड थेरेपी है। मैं अभी बहुत जल्दी सीबीटी पर भी एक वीडियो बनाने वाली हूँ, तो अभी आप समझ लीजिए बहुत हेल्प करती है। और ग्राउंडिंग टेक्निक्स, आप कोई भी ग्राउंडिंग टेक्निक्स करते हैं, जैसे सबसे ज़्यादा है ना ईजी जो है और बहुत ही पॉपुलर ग्राउंडिंग टेक्निक है और वो है आपकी वही पांच चीज़ें आपने आस पास ऑब्जर्व की, चार साउंड आपने सुने, किसी भी तरीके से आपने तीन स्मेल ली है ना, कोई भी इस तरीके से दो टच, एक टेस्ट, कुछ भी इस तरीके से। ये ज़रूरी नहीं है कि आपको पांच चीज़ें देखनी है, आप पांच चीज़ें सुन भी सकते हैं, जो भी आपके सराउंडिंग में अवेलेबल हों आप वही सब कर सकते हैं। तो ये एक बहुत अच्छी एक्सरसाइज होती है। और कुछ नहीं तो आप जो है ना आराम से अपने हाथ पैर ढीला छोड़कर शवासन में लेट गए, ये भी बहुत अच्छी एक्सरसाइजेस है। तो ये मल्टीपल तरीके से आप कर सकते हैं। सिंपली ना आप ग्राउंडिंग, ग्राउंडिंग एक्सरसाइजेस ऐसे गूगल पे सर्च करेंगे या आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे तो बहुत सारी ऐप आ जाएंगी। और ऐप में जो सारी की सारी एक्सरसाइजेस हैं उसमें ग्राउंडिंग एक्सरसाइजेस बहुत सारी हैं, आप आराम से कोई सी भी कर सकते हैं। और है जर्नलिंग। जर्नलिंग करना बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। सिर्फ पॉजिटिव जर्नलिंग नहीं, अगर आपके दिमाग में कोई भी इंट्रूसिव थॉट है या किसी भी तरीके का कोई नेगेटिव थॉट है उसे भी आप जर्नल कर सकते हैं। लिख कर आपको क्लैरिटी आती है, आपको बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होती है और फिर आप उसका सोल्यूशन लिखें। तो एक बहुत ही अच्छा तरीका है कि जो आपकी नेगेटिव थॉट है उसे आप एक डिफरेंट कलर के पेन से लिखें और जो पॉजिटिव थॉट है उसे आप एक ब्राइट डिफरेंट कलर के पेन से लिखें। तो ये जर्नलिंग बहुत हेल्प करती है अपने इमोशंस को लिखना और उनका पैटर्न अंडरस्टैंड करना कि कौन-कौन से टाइम पर आप लो में जाते हैं, कौन से टाइम पर आप नॉर्मल फील करते हैं, कभी ऐसे हाई फील करते हैं, आपका मूड स्विंग है वो कितना फ्रीक्वेंट हो रहा है, इस तरीके से भी हेल्प करता है। Journaling, positive journaling, gratitude journaling, multiple ways में जर्नलिंग बहुत हेल्प करती है। डेली अफर्मेशन लिखना बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो जर्नलिंग मल्टीपल वेज में बहुत हेल्प करती है, इससे आपकी माइंड चैटरिंग बहुत शांत होती है। इसी तरीके से लिमिट मल्टीटास्किंग। देखिए मल्टीटास्किंग एक बहुत बड़ा जो है ना कॉज है आपके दिमाग को ओवर एक्टिव करने का। तो मल्टीपल टास्क हमें नहीं करना चाहिए। हमारी बॉडी एंड माइंड जब एक ही काम कर रहे होते हैं तो वो एक बहुत ही अच्छी हारमोनी में काम कर रहे होते हैं, लेकिन अब हम बॉडी से कुछ और कर रहे हैं, माइंड को और कहीं दौड़ा रहे हैं, तो क्या होगा, उनकी हारमोनी डिस्टर्ब होगी। तो फिर माइंड एक टाइम पर बेकाबू हो जाएगा और बिगड़े हुए और बेकाबू माइंड को ही ऐसे कहते हैं कि माइंड चैटरिंग हो रही है। तो मल्टीपल टास्क करने की जो आपकी आदत है सुधार लीजिए उसे और एक बार में एक काम कीजिए, पूरा मज़ा लीजिए, दिमाग अपने आप ही शांत हो जाएगा।
इसी तरीके से एक्सरसाइज, एक्सरसाइज करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंडोर्फिन्स इतने रिलीज़ होते हैं, अगर आप ग्रुप में एक्सरसाइज करते हैं तो आपके अंदर ऑक्सीटोसिन भी रिलीज़ होंगे, डेफिनेटली टारगेट अचीव करने पे डोपामिन भी आपके रिलीज़ होंगे। आपके सारे जो हैप्पी हार्मोन्स होते हैं, डोज केमिकल, वो एक्सरसाइज करने से रिलीज़ होते हैं। और जब वो रिलीज़ होंगे आपके अंदर तो डेफिनेटली आपके अंदर केमिकल सारे बैलेंस रहेंगे, तो माइंड चैटरिंग क्यों होगी आपको? एक्सरसाइज करने से बहुत फ़ायदा होता है, करो और विश्वास करो। कॉग्निटिव डिफ्यूजन, कॉग्निटिव डिफ्यूजन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस ये बहुत ज़रूरी है। इसमें क्या होता है कि आप ना कई सारे तरीके होते हैं, मैं आपको दो छोटे-छोटे टेक्निक बताती हूँ। एक तो ये है कि जब भी आपको कोई भी इस तरीके का थॉट का लूप चल रहा है तो सिंपली आप उसको ना एक गाने की तरह गुनगुनाने लगो, या फिर आप ना उसे एक बच्चे की आवाज़ में, कार्टून की आवाज़ में बोलने लगो, मेरे माइंड में ये थॉट आ रही है, कुछ भी इस तरीके से बोलने लग जाओ आप, तो उससे अपना थॉट से बिल्कुल अलग हो जाता है, उसका मीनिंग चेंज हो जाता है आपके दिमाग में। ऐसे भी आप कर सकते हो। आप ना उस थॉट से इफ बिल्कुल डिस्टेंस मेंटेन भी कर सकते हो, ऐसे कि जैसे उसे क्लाउड की तरह आप देख सकते हो कि वो क्लाउड की तरह वो थे, बहुत सारे क्लाउड्स आए थे, ब्लैक ब्लैक क्लाउड्स, और अब वो जा रहे हैं और आप उसको जाता हुआ देख रहे हो। इस तरीके से भी आप कॉग्निटिव डिफ्यूजन लगा सकते हो। आप ऐसे भी कर सकते हो कि उन थॉट्स को ऐसे कि एक मेंटल बोर्ड पर लिखे हुए हैं और आप ना उसे बोर्ड पर लिखे हुए हैं तो आपका हाथ जो है ना वो डस्टर है, उस तरीके से ऐसे इरेज कर रहे हो आप उसे। अब जब आपने मेंटल बोर्ड पे से उसे इरेज कर दिया है तो ना आप उसे देख पा रहे हो कुछ, ना आप उसे सुन पा रहे हो, ना देख पा रहे हो, ना सुन पा रहे हो, तो कोई फीलिंग ही नहीं जनरेट हो रही है। तो इस तरीके से कॉग्निटिव डिफ्यूजन की बहुत सारी अलग-अलग टेक्निक्स होती हैं, तो आप जो है ना उसे कर सकते हैं। तो ये भी बहुत इफेक्टिव होती है। इसी तरीके से स्लीप ऑप्टिमाइजेशन, अब नींद तो है ही भाई, अगर आपकी नींद बहुत अच्छी तरीके से पूरी नहीं होती है तो डेफिनेटली आपका माइंड मतलब ओवर एक्टिव है। तो आप अपनी स्लीप को अच्छी तरीके से रेगुलेट कर लो, स्लीप हाइजीन को बहुत अच्छी तरह से फॉलो करो। बहुत सिंपल है, एक घंटा पहले अपने मोबाइल को त्याग दो, लाइट्स डिम करनी स्टार्ट कर दो, ब्रश वगैरह जो भी स्लीपिंग रिचुअल्स हैं उसे सोने से आधा घंटे पहले ही फिनिश कर दो, और उसके बाद बैठकर कुछ भी मेडिटेशन, प्राणायाम, कुछ भी इस तरीके का आप वो करो। जैसे आप चंद्रभेदी प्राणायाम कर सकते हो सोने से पहले, बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। ग्रैटिट्यूड प्रैक्टिस कर सकते हो, और कुछ नहीं, सिंपल डीप ब्रीदिंग कर सकते हो, शवासन कर सकते हो, प्रोग्रेसिव मसल्स रिलैक्सेशन कर सकते हो, कुछ भी इस तरीके से आप अपना स्लीप का एक स्केड्यूल सेट करो। रोज़ 10 बजे तो 10 बजे ही जाना है। तो इस तरीके से जब आप अपना स्लीप को ठीक करते हो तो उससे आप फ्रेश माइंड सेट हो गए, तो आपके माइंड में चैटरिंग कम होगी। और देखिए जी, टाइम इन नेचर, नेचर में टाइम ज़रूर स्पेंड करना चाहिए। हम सबको नेचर ने बनाया है, नेचर से जितना कनेक्टेड रहते हैं उतना ज़्यादा बहुत अच्छा फील करते हैं, दिमाग उतना ज़्यादा शांत रहता है। तो नंगे पैर आप भागो, दौड़ो, धूप लो, पेड़ पौधों से बातें करो, फूलों की सुगंध लो, चिड़ियों की चहचहाट सुनो, जितना ज़्यादा नेचर में टाइम स्पेंड कर सकते हो करो। फैमिली के साथ अक्सर घूमने जाओ, हिल्स पर घूमना प्लान करो अच्छी तरीके से और सुकून से।
क्योंकि लोग, मैंने आजकल देखा है कि अगर घूमने भी जाते हैं तो वो एक्टिविटीज़ में ही लगे रहते हैं, सुकून नहीं पाते हैं वहाँ पर भी जाकर। जितना यहाँ भागदौड़ होती है ज़िंदगी में, उतनी वहाँ भागदौड़ होती है। जब मैं कह रही हूँ नेचर में जाओ, टाइम स्पेंड करो, तो मैं जा रही हूँ कि जाओ बैठो, स्टिल हो जाओ वहाँ पर जाकर, नेचर को निहारो, सुकून को महसूस करो, ना कि अभी ये हॉर्स राइड करने जाना है, अभी ये वो देखने जाना है, अभी ये करना है। अरे ऐसा नहीं है, वो ट्रिप ट्रिप नहीं होती है। तो डेली भी नेचर में टाइम स्पेंड करो और हॉलीडे भी प्लान करो नेचर में। अवॉइड स्टिमुलेंट्स, किसी भी तरीके की कोई दवाई लेना या किसी भी तरह अल्कोहल या कुछ भी इस तरीके से जो टेम्प्रेरी आपके जो बैड कोपिंग मैकेनिज्म है उन सबको अगर बंद कर दोगे ना तो भी प्रॉब्लम बहुत सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि ये आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं करते हैं, अंदर अंदर प्रॉब्लम को बढ़ाते रहते हैं। तो बहुत सारे लोग इस तरीके से बहुत सारी मेडिकेशंस लेते हैं, बहुत सारी इस तरीके की चीज़ें लेते हैं और भी अल्टरनेटिव, जिससे कि उनका माइंड ओवर एक्टिव हो जाता है। अगर आप बहुत ज़्यादा बात बात पर कुछ भी इस तरीके से दवाइयाँ ले लेते हैं, अवॉइड करें। आपको अगर अल्कोहल वगैरह लेने की, स्मोक करने की इतनी हैबिट है या किसी भी और तरीके से आप ना, हम तो वैसे नहीं पीते मैडम, हम तो फ्रूट बियर पीते हैं, कुछ भी इस तरीके के आप ड्रिंक्स वगैरह लेते रहते हो, तो समझो ये सब आपके माइंड को, उसकी केमिस्ट्री को बिगाड़ते रहते हैं। इन सबको अवॉइड करना है। माइंडफुल ईटिंग, खाना खाते वक्त बड़ा सुकून से, भाई आपका ब्रेन और गट ब्रेन का बहुत डीप कनेक्शन है। आप जब खाते हो तो आपका डाइजेस्टिव ग्लैंड है ना एक्टिव होता है, सारे जूसेस का सिक्रीशंस होता है। तो आपको समझना है कि माइंडफुल ईटिंग करनी है, क्योंकि जब आप पूरा मन से, शांत मन से आप खाना खाते हो तल्लीनता से, तो एक बार में एक ही काम कर रहे होते हो और सारा का सारा जो उस टाइम पर काम है जो आपके अंदर चल रहा होता है, क्योंकि जैसे आप खाना खाते हो डाइजेशन स्टार्ट होता है, सारे जूसेस का सिक्रीशन होता है, उनका इमोशन से बड़ा डीप कनेक्शन होता है, क्योंकि ब्रेन और गट ब्रेन है ना हर समय इन्फॉर्मेशन एक्सचेंज करते रहते हैं। दूसरा, सारा इमोशंस कहाँ फील होते हैं आपको? बॉडी में फील होते हैं। अगर आप उस वक्त कोई भी ऐसे वेब सीरीज़ देख रहे हैं या किसी से चैट कर रहे हैं, कुछ भी इस तरीके से नेगेटिव आपके पास आ गया, तो वो नेगेटिव चीज़ आपके अंदर नेगेटिव इमोशंस को ट्रिगर करेगी और उस टाइम आपका डाइजेशन चल रहा है, तो आपका एड्रेनल ग्लैंड से भी वो निकल रहे हैं, सिक्रीशंस हो रहे हैं और आपके डाइजेस्टिव ग्लैंड से भी हो रहे हैं, और दोनों से बिल्कुल एक दूसरे के विरोधी हार्मोन्स का सिक्रीशन हो रहा है। क्या होगा? वो आपस में पॉइजन मिलेगा नहीं मिलेगा? तो आपको खाते वक्त बस खाना ही है, तो इससे बहुत फ़ायदा होता है, आपके इमोशंस डिस्टर्ब नहीं होते और आपका थॉट प्रोसेस डिस्टर्ब नहीं होता। आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन, किसी भी तरीके से कोई आर्ट वगैरह इस तरीके की एक्टिविटीज़ में अपने आप को इन्वॉल्व करना चाहिए, इससे आपका दिमाग बहुत ज़्यादा शांत रहता है। और है गाइडेड इमेजिनरी, आप बैठकर अपने आप को किसी शांत जगह विजुअलाइज करो। जब विजुअलाइज करो, पूरा इमेजिन करो, तो ऐसे क्या देख रहे हो, क्या सुन रहे हो, क्या फील कर रहे हो पूरा। आप बस एक मिनट में अगर अपने आप को नदी किनारे शांति से बैठा हुआ इमेजिन करोगे, चिड़ियों की आवाज़ आपके कानों में आ रही है, आपको वहाँ पर जो ठंडी ठंडी हवा है वो महसूस हो रही है, पानी की कलकल आपको महसूस हो रही है, है ना, एक अलग सी ही वहाँ पर सुगंध प्रकृति की है, वो सब महसूस करोगे। बस इतनी सी इमेजिनेशन से भी शांत हो जाओगे। तो ये भी बहुत हेल्प करती है।
इसी तरह से सेट वरी टाइम, हर समय चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक वरी टाइम सेट कर लो कि हाँ, जो मेरे दिमाग में कंसर्न चल रही है डेफिनेटली मैं उसको एड्रेस करूँगी, लेकिन अभी नहीं, हर वक्त नहीं कि लिया और कुछ सुलझाने बैठ गए, तो एक टाइम हमारा फिक्स होना चाहिए, तो उससे भी बहुत हेल्प मिलती है। फिर हर समय आपके दिमाग में वो कैसेट रन नहीं करती है। इसी तरीके से इंट्रोस्पेक्टिव अवेयरनेस, कि आप ना इंट्रोस्पेक्ट कर रहे हो, अपने आत्ममंथन कर रहे हो, अंदर जान रहे हो, समझ रहे हो कि क्या चल रहा है। तो जब आप इस तरीके से जान रहे हो, समझ रहे हो, तो बहुत सारी नीड्स अनफुलफिल्ड हैं, उसको पूरा करने पे लग रहे हो। आपसे कोई मिस्टेक्स हुई है उसको सुधारना है, आपको अपनी लाइफ को और बेटर करने के लिए कुछ स्किल्स सीखनी है, किसी का सपोर्ट चाहिए, क्या आपको करना है, कौन से एरिया पे वर्क करना है, सब कुछ तभी तो पता चलेगा जब अपने अंदर बैठोगे। और जब उस दिशा में काम करना शुरू कर दोगे तो माइंड का जो मैसेज देने का तरीका है उसका पर्पज़ खत्म हो जाएगा, तो चैटरिंग खत्म हो जाएगी। इसी तरीके से यूज़ अ मंत्रा, कई बार मंत्रा बहुत ज़्यादा हील करते हैं ना। सिंपली आप जो भी मंत्रा पर विश्वास करते हो, चाहे सिंपली ओम का जाप करना हो आपको, कुछ भी आप एकदम से शांत करें तो ओम का जाप, आप आपका थर्ड आई का भी मंत्र है ना ओम, सो आप इसका जाप करते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव रिजल्ट देता है। क्योंकि मेरे को जब भी कोई मंत्र जाप करना होता है तो मैं ओम का ही जाप करती हूँ और मुझे बहुत असीम शांति मिलती है। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, आपका किसी और मंत्र के साथ भी हो सकता है, कोई भी हो, लेकिन मंत्रों में बहुत शक्ति है। जब आप उसका ऊंचा उच्चारण पूरी श्रद्धा भाव से करते हैं तो वो आपको असीम शांति देते हैं। Limit social media and news consumption please, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी ने सारा बवाल मचा रखा है। इतना ज़्यादा कंटेंट ख़राब है आजकल न्यूज़पेपर में, न्यूज़ में, प्लीज़ उसको ज़रा लिमिटेड कंज्यूम करो। माइंड चैटरिंग अपने आप ही शांत हो जाएगी। समझदार को इशारा काफ़ी ज़्यादा ही क्या ही बोलूँ। और एक्सेप्टेंस, जो हो गया है उसकी एक्सेप्टेंस बहुत ज़रूरी है। लोग एक्सेप्टेंस नहीं करते हैं इसलिए दिमाग चलता रहता है। जो हो चुका है वो हो गया ख़त्म, लेकिन आप जो हो चुका है उसे बदलने में उसको कुछ डिफरेंट ऐसा कर लेता वैसा कर लेता, इसमें लगे रहते हैं। तो इससे क्या होता है, नॉन एक्सेप्टेंस की वजह से माइंड वो ही पास्ट की कैसेट बार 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 प्ले करता रहता है। जो अभी चल रहा है उसके प्रति भी आपका यही रवैया होता है। और फिर जो भी आप आज कर रहे हो, जो भी आपके पास में इकट्ठा हो गया, आपका दिमाग आगे के लिए भी वो उसी तरीके से एज्यूम करता रहता है। तो आपकी हाइपोथेटिकल नॉन एक्सेप्टेंस भी होने शुरू हो जाती है, सब तबाही मचा देती है। एक्सेप्टेंस बहुत ज़रूरी है। होल हार्टेडली एक्सेप्ट करो कि हाँ मुझे ऐसा फील हो रहा है, हाँ मेरे दिमाग में ऐसा चल रहा है, हाँ मुझसे ऐसा हुआ है, पर अब मुझे आगे बढ़ना है, मूव ऑन करना है। जब जैसे ही आप दो चार बार अपने आप को इस तरीके से समझाओगे, आपका दिमाग शांत हो जाएगा और चैटरिंग खत्म हो जाएगी। तो ये मैंने आपको बताया बीस इफेक्टिव वेज किस तरीके से माइंड चैटर को आप शांत कर सकते हो। ये बहुत ही यूजफुल वीडियो है, ज़रूर शेयर करो। और कौन से पर्टिकुलर वेज आपके लिए बहुत इफेक्टिव है कमेंट कर कर ज़रूर बताओ। मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, खास ख्याल रखना।